श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दर्शकों, जय महाकाल। देखिए, आज है 29 तारीख, दिन सोमवार, तिथि सोमवार। आज माघ माह की चतुर्थी तिथि पड़ रही है। देखिए, आज के दिन के लिए पूज्य गुरुदेव ने बहुत ही सुंदर उपाय बताया है। आज सोमवार का दिन है, ऐसे में पूज्य गुरुदेव ने भी बताया था कि किसी भी सोमवार की रात्रि में केवल 3 बार इस मंत्र को बोल देने से जीवन के सभी प्रकार के कष्ट दूर हो जाते हैं। देखिए, आज मैं आप लोगों को पूज्य गुरुदेव के द्वारा बताए गए उपाय के बारे में बताऊंगा और पूज्य गुरुदेव ने इस उपाय को अपनी आगरा वाली कथा में कई बार बताया था। पूज्य गुरुदेव ने खुद अपने मुख से इस बात का वर्णन किया था कि किसी भी सोमवार की रात्रि में अगर इस मंत्र को 3 बार बोला जाए तो जीवन के सभी प्रकार के कष्ट, रोग, बाधा दूर हो जाती हैं। देखिए, आज मैं आप लोगों को पूज्य गुरुदेव के द्वारा बताए गए उपाय को ही समझाने का प्रयास करूंगा। अगर आज आप मेरी आवाज पहली बार सुन रहे हैं तो सबसे पहला काम इस वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे और कमेंट बॉक्स में श्री शिवाय नमस्तुभ्यम अवश्य लिखें। भगवान शिव आपकी सभी प्रकार की मनोकामना पूर्ण करेंगे। देखिए, आज है सोमवार और आज माघ माह की चतुर्थी तिथि पड़ रही है और आप सभी को तो पता ही है कि आज संकष्टी भी चतुर्थी है, अर्थात आज संकट चौथ का व्रत है। आज के दिन सभी माता बहनें अपने परिवार के सदस्यों की सुरक्षा अर्थात उन, उनको स्वस्थ रहने की कामना करेंगी। आज का दिन बहुत ही अच्छा है। आज के दिन बहुत अच्छा और दुर्लभ संयोग बन रहा है। मैं आप लोगों को बता दूं कि आज के दिन अगर इस उपाय को आप करते हैं तो पूज्य गुरुदेव ने भी कहा था कि किसी दिव्य और महासंयोग अर्थात किसी प्रबल दिन इस उपाय को ठीक विधि विधान से किया जाए तो इसका लाभ 10-12 गुना ज्यादा बढ़कर मिलता है। तो देखिए, आज की रात्रि में आप लोगों को इस उपाय को जरूर ही करना है। अगर आपके घर में सुख समृद्धि नहीं है, आपका व्यापार ठीक से नहीं चलता है, जीवन में बहुत कष्ट आ रहे हैं, आपका हर बनता कार्य बिगड़ जाता है, या फिर आप कोई परीक्षा प्रतियोगिता में हैं और आपको लाभ देखने को नहीं मिल रहा है, आपको सफलता प्राप्त नहीं हो रही है, अर्थात आपके घर में पैसे नहीं टिक रहे हैं, पैसे तो आते हैं लेकिन आते ही खर्च हो जाते हैं, अर्थात अनावश्यक धन खर्च होता है, पैसा दिखाई नहीं दे रहा है। ऐसे में पूज्य गुरुदेव ने इस उपाय को बहुत ही सुंदर तरीके से बताया है। बस छोटा सा काम है और सोमवार की रात्रि में आप लोगों को इसे करना है। देखिए, मैं आप लोगों को पहले बता दूं कि इस प्रयोग को आप किसी भी दिन अर्थात किसी भी सोमवार की तिथि को कर सकते हैं और किसी भी शिवरात्रि तिथि को कर सकते हैं, क्योंकि इस प्रयोग को करने से भगवान भोलेनाथ अधिदेव महादेव प्रसन्न हो जाते हैं और जीवन के सभी प्रकार की जो कष्ट होते हैं, जो समस्याएं होती हैं, सभी को दूर कर देते हैं। तो देखिए, आज है सोमवार का दिन और रात्रि के समय इस प्रयोग को करना है। अब हमारी पुरानी वीडियो में कई कमेंट आए थे कि गुरुजी आपने पिछली जो वीडियो में हमें मंत्रों के उपाय बताए थे, उन उपायों में भी आपने कहा था कि गुरुजी बार बार आप रात्रि के समय ही उपायों को करने की क्यों बोलते हैं। तो देखिए, मैं आप लोगों को बता दूं कि पूज्य गुरुदेव ने भी अपनी कथा में कहा था कि जो रात्रि का समय होता है, रात्रि का समय देवी देवताओं का भ्रमण करने का समय होता है, अर्थात रात्रि के 8 बजे से लेकर 11 बजे के बीच का जो समय होता है, इस समय में जो देवी देवता होते हैं, जो सकारात्मक शक्ति होती हैं, वे धरती लोक पर भ्रमण करती हैं। अर्थात ग्यारह रात्रि के 11 बजे से और 3 बजे के बीच का जो समय होता है, उस समय में धरती पर बुरी शक्तियां भ्रमण करती हैं। इसीलिए पूज्य गुरुदेव ने कहा था कि अगर रात्रि के 8 बजे से लेकर रात्रि के 11 बजे तक कोई भी शुभ कार्य को किया जाए, अर्थात कोई भी प्रयोग किया जाए, तो उसका लाभ हमें कई गुना ज्यादा बढ़ चढ़कर देखने को मिलता है। इसीलिए इस प्रयोग को आप लोगों को आज रात्रि में प्रदोष के समय करना है, अर्थात रात्रि के 8 से 9 बजे के बीच में करना है। मैं आपको गारंटी देता हूं कि इस प्रयोग को करने से आप लोगों को अवश्य ही लाभ मिलेगा। तो देखिए, आप लोगों को ज्यादा कुछ नहीं करना है, केवल इस एक मंत्र का जप आप लोगों को आज रात्रि में 3 बार कर लेना है। जीवन के सभी कष्ट, सभी बाधा, सभी समस्या हमेशा हमेशा के लिए समाप्त हो जाएंगी। देखिए, आज सोमवार का दिन है, ऐसे में भगवान भोलेनाथ को प्रसन्न करने के लिए और जीवन के तमाम कष्टों को समाप्त करने के लिए रात्रि में अगर आप माताएं बहनें इस उपाय को कर रही हैं तो आज रात्रि में व्रत को खोलने के बाद में, अर्थात जब आपका व्रत खोल ले, जब आप व्रत को तोड़ ले, तो उसके बाद में आप लोगों को इस कार्य को करना है, या फिर इस उपाय को कोई भी स्त्री या पुरुष दोनों ही कर सकते हैं। रात्रि में केवल सोने से पहले आप लोगों को अपने घर के पूजा स्थल पर अगर भगवान शिव की प्रतिमा है या फिर आपकी कोई भी देवता इष्ट है तो उनके सामने आपको दीपक जला देना है, या फिर आपके घर में तुलसी का पौधा है तो उसके सामने भी इस उपाय को कर सकते हैं। तो आप लोगों को अपने सामने दीपक जलाकर और दीपक को जलाने के बाद में केवल इस मंत्र का आपको जाप करना है। आपको केवल ओम तत्पुरुषाय महादेवाय नमः इस मंत्र का लगातार 3 बार जाप करना है। अर्थात आपको उसके बाद में बोलना है कि हे देवा अधिदेव, ए महादेव, हमारे जीवन में जो भी कष्ट हैं, जो भी समस्या आ रही हैं, उन सभी को समाप्त करें, तत्काल हमारे जीवन की सभी कष्टों को दूर करें। देखिए, अब उसके बाद में आपको क्या करना है, आप लोगों को एक लाल धागा लेना है और लाल धागे को लेने के बाद में जो आपने दीपक जलाया है उस दीपक की लोहों में दिखाना है और दीपक की लोहों में दिखाने के बाद में अपने सीधे हाथ में बांध लेना है। देखिए, अब इससे क्या होगा, इस प्रयोग को करने से आपके ऊपर कोई भी रोग नहीं आएंगे, कोई भी कष्ट नहीं आएंगे, आपके जो व्यापार हैं वे दूर दूर चलेंगे, जोरों जोरों से चलेंगे। उसके अलावा जो आपको धन की जो समस्या हो रही है, जो पैसे की समस्या हो रही है, वे पूरी तरह से समाप्त हो जाएंगी। देखिए, मैं पूज्य गुरुदेव के द्वारा बताए गए प्रयोग को ही आपको बता रहा हूं। मैं आशा करता हूं कि आपको इस प्रयोग से, इस उपाय से अवश्य अधिक से अधिक लाभ प्राप्त होगा और इस तरह से आप इस प्रयोग को अवश्य करें, आपको लाभ की प्राप्ति होगी। और मैं आप लोगों से निवेदन करता हूं कि अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो आप कमेंट बॉक्स में अपनी राशि का नाम अवश्य डालिएगा, जिससे कि मैं जब भी वीडियो लाने का प्रयास करूं तो आपकी राशि के अनुसार ही ला सकूं। तो देखिए, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। ओम नमः शिवाय, जय महाकाल।